यह अज पायाय आप पलक कसाग बनाब करते हैं यह को प्रेखत रहीं सुस्प्राइद तड़के के लिए मैंने यह प्यास काट ली यह तो सुपर के लिए पुखित लेखे और यह हांना टोड़ सिहींग हों प्लों midst को दोतरृ आगफिते तक्ले दीक है अब तब बिवत्व फ़्राइं तया करना हें मैंने मनें बमक्राइए तब तोड़ा सी घ्रण हो जाएगा तोसमें ग종 दर अन gedacht अब इसमें तेल खरा हो गया है हिंग डालने के बाद हम डालते हैं इसमें अपनी प्यास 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 लाल हो गई है प्यास लाल होने के बाद इसमें डाल देते हैं हमने आलू जो में काटके दो के रखते हुई है इसको थोड़ा सब तल लेंगे आलू जो जब आलू को अच्छा से तल लीजिए तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा सोंधा आता है अपेल आलू जब मारा यह को अच्छा से तल गया है इसके बाद हम डालते हैं इस पालक तो पालक और तोया मेठी इसमें निला हुआ है इसको को अच्छे से निला देते हैं यह आच्कल सर्वियों में बहुती मवेदार इसकी ताजा सा यह नमक डाल देते हैं हम पिंक सॉल्ट इस्तिमाल करते हैं फ्रेंस यह हमारा पिंक सॉल्ट है इसमें थोड़ी सी जधा करके ऐसे और हम इसमें अपने यह टमाटर डाल देते हैं और इसको उपर से बंद कर देते हैं कि इसमें टमाटर यह कबच्छे से गल जाए और इसकी आज को हम बहुत पेज रखते हैं फुल फ्लेम पे इतनी देर के लिए इस पर ढखकन डालेंगे कि टमाटर गल जाए उसके बाद ढखकन को हटा देंगे इसको खोल के देखते हैं हमारा साग कैसे बन रहा यह जो टमाटर हमने डाले थे उसमें यह देखे गल गए हैं और यह हमारा पानी भी पूरा सूख चुका है अब इसको तेज आज पर भून लेंगे और यह साग हमारा बन के बिल्कुल तयार यह देखें पर आलू पलक सोया मिथी का साग बनाया है फिरस तो उसके साथ सोचा कि लाओ बेशन की मिस्सी रोटी बनाते हैं तो उसके लिए यह प्याज है प्याज और एक हरा मिर्चा अधनिया इसको हम खुब इस तो नहीं प्याज दालते हैं यह हरा धनिया भी इसी में डाल नेते हैं इसको हम बहुत अच्छे से चॉप कर देते हैं प्रेंट्स यह देखें धनिया मिर्चा और प्यास को हमने खुब अच्छे से चौप कर दिया एक कप भरके हम यह लेते हैं बेसन यह हमारे कप से एक कप है अब हम इतना ही गेहूं और दिया है प्रेंसी चौथाई कप हमने मकई का आटा इसमें ले लिया है तो अब यह बेसन गेहूं और मकई का आटा है अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डालते हैं बिल्कुल जरा सा ये देखें चौथाई चम्मच नमक डालते हैं और इसमें जो हमने ये अपना प्यास धनिया और हरा मिर्चा चौप करके रखा हुआ है इसको डाल देते हैं और इसमें फिर हम थोड़ा सा एक चुटकी जीरा डालते हैं इस जरा सा एक चौथाई चम्मच जीरे का हम डालने हैं अब इसको खुब अच्छा सा आपस में मिला देंगे हैं एक जान कर देंगे इसे यह बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रोटी बनती है मिस्सी रोटी जो साग के साथ तो बहुत ही जबर्दस लगती है मिलकुल सोंधी पहले चूला उला होता था तो लोग चूले पर बनाते थे बहुत ही मज़िदार बनती थी लेकिन अब गैस पे ब ही टेस्ट लाएं जैसे चूले का होता है तो चलिए आपको बताते हैं कि हम यह रोटी कैसे बनाते हैं अब इसका एक बहुत ही अच्छा ना बहुत सख्त होगा अनो बहुत ही मुलायम होगा नॉर्मल सा डो बना के तयार करते हैं इसमें पहले थोड़ा थोड़ा पानी डा कहले यह आता थोड़ा स सता आटा लगाएंगे मुलाया इसमें थोड़ा से पानी और जाएगा एं फरेंस यह हमारा दो देखिए तइयार हो गया है इसको थोड़ी देर के लिए रिश्ट के लिए राकते हैं देखिए हमारा डो जो है यह ऐसे करके देखिए यह न बहुत ही टाइट है और न बहुत गीला है यह बहुत ही सौफ डो तयार हुआ है अब इसको हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे पाच से दस मिनट उसके बाद हम इसकी रोटिया डालते हैं यह सरसों का तेल थोड़ सा हाथ में हम लगा लेते हैं हाथ में लगाने के बाद इसकी लोई काटेंगे हम अपने हिसाब से जितनी हमको मोटी रखनी क्योंगी गैस पे बहुत ज्यादा मोटी रोटी अंदर से कटी रह आती है इसकी लोई बनाते हैं पेड़ा इसका पेड़ा बनाके यह देखें प्रे के बाद इसको यहां से ऐसे करेंगे और इसको यहां पर फिर आराम से ठोकेंगे बीच के पोचन पर जीज़ादा है एक हुद700G कर थोकना है आगे की उंगलियां कि पर लगी रहे तो हमारी रोटी भहत अच्छी कि यह फ्रेंट तवे पे हम अपनी रोटी आराम से डाल देते हैं कि यह रोटी फ्रेंट एक तरफ जब हो जाती है इसकी आज बिल्कुल स्लो करना है बिल्कुल सिंप रख करके यह रोटी को ठीवा थोड़ा सा चाकू से या किसी चीज़ से उठा के अब इसको पलट देते है देते हैं कि और लटी को हम होद अच्छा सा सेकते हैं पहले खड़ा करके सेकेंगे कि इसके किनारे किनारे के एज इससे खोवचे से सिंख जाए और उसके बाद हम इसको ऐसे पलट के सेकते हैं तो ये हमारी बहुत ही अच्छी सी रोटी सिख जाएगी ये रिखे हैं खुब फूली फूली रोटी तयार होती है ये हमारी तयार होती है फ्रेंक्स मेरे कहने पे एक बार इस रेसेपी को जरूर ट्राइक करिएगा और आपको अगर रेसेपी पसंद आई हो तो इसको लाइक, शेर, सबस्क्राइब जरूर करिएगा दौाओं में याद रखिएगा अल्लाहाफेज, टेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी